इस कहानी का फूरा सच जानेंगे आज की बड़ी खबर में तुम्हारी पाखी के सेट्स पर श्रद्धा और इकबाल खान के बीट चल रहे प्यार के रिष्टे के बारे में तो हमने आपको पहले ही बता दिया था ये वही रिष्टा है जिसके कारण एकबाल को अपने ही शो से दिखा दिया गया था बाहर का रास्ता अब इस कहानी का लेटेस्ट अपडेट ये है कि श्रद्धा एक बार फिर एकबाल को लाना चाती है वहीं सेट पर जहां से उनके इस रिष्टे की शुरुआत हुई थी कहानी ये है कि 16 अगस्त को श्रद्धा आर्या का जन्दन है और इसी खुशी के मौके पर शो के प्रड्यूसर सेट पर केक काटना चाते थे साथ ही वो मीडिया को इस इवेंट को कवर करने के लिए बुलाना चाते थे लेकिन उनके ये ब्लान शो की लीट श्रद्धा को कुछ खास पसंद नहीं आए लगता है इकबाल की सदन एक्जिट का शौक उन्हें अभी तक हासम नहीं हुआ तभी तो श्रद्धा ने इकबाल को उनके इस बवर्दे सेलबरेशन में बुलाने की करदी सेद श्रद्धा ने अपने प्रोड्यूसर्स को साफ कह दिया कि जब तक इकबाल इस इवेंट का हिस्सा नहीं बनेंगे वो सेट्स पर अपना प्रोड्य नहीं सेलबरेट करेंगी ऐसे में प्रोड्यूसर्स ने साफ कह दिया कि वो इकबाल को तुम्हारी पाखी के सेड़ पर कभी वापस नहीं लाएंगे लेकिन श्रद्धा के इन टैंट्रम से तो ये साफ जाहिर है कि वो इकबाल को वापस लाने की हर एक कोशिश करती रहेंगे हम तो श्रद्धा को यही अर्वाइस देंगे कि वक्त रहते वो समल जाएं कहीं ऐसा नहोगी इकबाल के साथ साथ उन्हें भी ना कहना पड़ जाएं तुम्हारी बागी को अलविदार